हाई फुडीज कैसे हैं कुक विथ फुडीज में आपका स्वाधत है दोस्तों हमारे विवर्स के डिमांड फी कि हम तवा पुलाव की रेस्पी आप लोग के साथ शेयर करें तो आज हम मुंबई स्टाइल तवा पुलाव बनाएंगे तो आईए हम शुरू करते तवा पुला इससे क्या होगा कि हमारे चावल खिले खिले और सफेद बनेगे बिल्पुल अब इसमें प्रावल है वो देढ़ काप चावल लिया था उसको दो के अच्छे से डो गंटा पानी में भिगो और दिया था उस्टावल को मूबलते वे पानी में डालेंगे और हम इसे उबाल देखे हमारे चावल उबलने लग गए हैं और इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं क्योंकि में बहुत जादा ओवरकुक नहीं करना है हमारे चावल गल गए हैं अब इससी समय हम गैस को बंद करके इसको एक जाली में निकाल लेंगे इसकी जगहां बचे वे चावल का भी इस्त अब तक हम भाजी त्यार कलेते हैं हमने एक तवा लिया है बड़ा लोहे कलिया है इसमें हम एक बड़ा चमच देशी घी डालेंगे और एक बड़ा चमच बटर डालेंगे देशी घी में हमने बटर इसलिए डाला था कि हमारा बटर जलेगा नहीं इसको मेंट कर लेंगे इ इसको आप बटर में ही बनाईएगा और इसमें दो मीडियम साइज के हमने बारीक काटके प्याज लगे तो हम इसमें डाल देते हैं और इसको हम भूल लेते हैं थोड़ा सा हमें बहुत जादा नहीं भूलना है दोस्तों अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आती है तो लाइ अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और इससे इसको भी थोड़ा बूलेंगे जिससे इसका लहसुन का कच्चापन खताम हो जाए इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है अब इसमें हम एक इंच बारी घिसवी अद्रक डाल देते हैं और इसको भी थोड़ा सा बूल लेते हैं जिससे अद्रक लैसुन सबका कच्चापन खतम हो जाए तेकि सबका कच्चापन खतम हो गया है अब इसमें हम तीन से चार बारी कटिवी हरी मिर्च डाल देंगे इसक मेडियुम सायजे की चिमला मेर्च स्को बारी काटकर आपको डालें घाल हमें इसी समय tell को अएकी कटीओी चिक विल साईज़गी काजर है उसको बीलालें डालेंगे कि अ इसमें हम अब जुब मेर्चप करण अब इसमेंaving दो बनेट निकार ईड़ा दानें अई इसमें आप फ्रोजन मटर भी डाल सकते हैं और इसको थोड़ा सा मैश करते मिक्स करेंगे हम अच्छे से और इसमें एक उबला हुआ अलू है उसको भी बारीक बारीक कट करें डाला है और मैश करते हुए हम इसको मिक्स करते हुए भूनेंगे इससे अलू से क्या हुआ कि हमा भूछे से मिकस कर लेंगे और एक बड़ा कमच पावभाजी मसाला डालेंगे चलव बाद में दालेंगे के बार्टे इसको कुब अच्छे से मैश करते हुए भी बना उसके अब लेकिन बना रहा है लेकिन बिल्कुल ओंतिक तेस्ट तवे पर या तैर वे बना ये गाँगा अब इसमें तीन मीडियम साइज के बारीक कटेवे टमाटा डालेंगे, तरकि इसमें टमाटा को फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और इसको मिक्स करते वे अच्छे से मूनेंगे, तरकि तब अपलाओ में मेल टमाटा अच्छे से डालना चाहिए, अब इसमें आधा छोटा चमश रेड चिली पेस्ट जाल देंगे, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, रेड चिली पेस्ट के लिए जो साबुत लाल मिर्च होती है, उसको पानी में भिगो के और पीस लेते हैं, वही रेड चिली पेस्ट बन जाता है, अब इसको हम धक के भाजी गलने तक पका इसको मैशर से मैश करेंगे थोड़ा सा, जिससे बाइंडिंग अच्छे से आजए और बहुत जादा भी मैश नहीं करेंगे, जिससे सबजियां अलग-अलग भी थोड़ी सी लगे, अहलके से मैश कर देंगे कि आलू है और यह सब चीज अच्छे से मिक्स हो जाए, देखे हमारी भाजी भी कुब अच्छे से पक गई है, अब इसमें हम कुछ मसाले और डालेंगे, जो हमने पाव भाजी मसाला एक बड़ा चमच बचा के रखा था, वो अब इस समय हम डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, और इसी समय हम दो बड़े चमच बटर डाल देंगे, इससे पुलाओं में फ्लेवर बहुत अच्छा उभर के आएगा, और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम, और उपर से इसमें फ्रेस्ट थोड़ा सा हराधनिय डाल देंगे, और इसको भी मिक्स कर लेंगे, अब आधे पोश्चन को में एक बाउल में निकाल लेते हैं, क्योंकि हमारा तवा थोड़ा छोटा है, इसलिए एक बार में पूरा नहीं बना पाएंगे, इसलिए आधा अधा करके दो बार में हम बनाएंगे, देखे हमारी भाजी थोड़ी सी सूख गई है, इसमें हम दो से तीन चमज पानी डाल देंगे, और इसको थोड़ा सब भूल लेंगे, क्योंकि अगर भाजी सूखी होगी, तो फिर हमारे चावल में अच्छे से मिक्स नहीं होगी, देखे हमारी भाजी भी त्यार हो गई है, अब इसमें हम चावल मिक्स करेंगे, तो चावल को भी हम दो पोर्शन में कर लेते हैं, और थोड़े थोड़े चावल टाल के हम इसमें मिक्स करेंगे, बाकी जो भाजी उमने निकाल के रखी थी बाकी के चावल हम उसमें डाल के देखे हमारा चावल अच्छे से मि Geld होने लग गया है जाम सुक्ते साल की In cash हुआ कि लें एंगे है और इप cash zusammen करेंedar Rayarram अठीश में सब्गार्षात करेंगेagers हमारे अच्छे से मिक्स होते हैं इसको खुब अच्छे से मेक्स कर लेंगे हम, उपर सम इसमें हरा धनिया डाल देंगे, दोस्तों हमारा मुंबया तवा उपलाव बिल्कुल रेडी है, इसको आप गर्मा गरम रायते हैं और प्याच के साथ सर्व करिए, दोस्तों आपके भी कोई रेस्पी की डिमांड हो, तो आप कमेंट करके मुझे बताइए, मैं पूरी कोशिश करेंगे उस रेस्पी को आपके साथ शेर करूँ, दोस्तों अगर आपको हमारी रेस्पी पसंद आती हो, तो प्लीज लाइक, शेर, कमेंट्स और हमारे दोस्तों हम फिर हाजिर होंगे, एक नई रेस्पी के साथ नमस्कार